अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आप लोग को साइकिल के सीट का कवर बनाना बताएँगे। तो दोस्तों, इससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं या हमारे वीडियो को पहली बार देखना है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग देख सकें हमारी हर नई वीडियो। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आप लोग को हम कवर बनाना। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी साइकिल है, बच्चों की छोटी वाली साइकिल है। तो आप लोग देख सकते हैं इसमें कवर भी लगा हुआ है, लेकिन हम ऊपर से एक और कवर बनाएँगे, आप लोग को बताएँगे किस तरीके से। तो दोस्तों, पहले हम क्या करेंगे, हम एक पेपर लेंगे, पेपर को खोलेंगे और इस तरीके से हम एक किनारे से रख के किनारे से मोड़ लेंगे, किनारे किनारे से हमारा जो सीट है उस किनारे से हम निशान लगा दें, उसके किनारे से। तो नीचे से इस तरीके से हम नीचे तक पेपर को दाब के हम किनारे किनारे पे निशान लगा देंगे इस तरीके से। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हम पूरे सीट पे हम निशान लगा देंगे पेपर के ऊपर। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हम पूरा निशान लगा देंगे। और उसके बाद हम बता रहे हैं आप लोग को कि हमें क्या करना है। तो देख सकते हैं आप लोग हमारी जो निशान लग चुकी है और हम निशान को अच्छे तरीके से मिला देंगे। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, आप लोग देखिए, उसके बाद हम पेपर को रखेंगे और उसकी कटिंग करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से। तो हम पेपर को पहले निकाल देंगे आधा और जो हमारा निशान है उसको हम कटिंग करेंगे। तो पहले हम थोड़ा जो सही हमारा निशान है उसको मिला देंगे काटने के लिए। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, पूरे निशान पे हम कट कर देंगे निशान को हम। तो आप लोग देखें इस तरीके से हम निशान को कट कर देंगे। आप लोग देख सकते हैं हमारी कटिंग हो चुकी है। उसके बाद हम बीचों बीच से मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद हम जो हमारा इधर उधर निकलेगा पेपर उसको हम कट करके सही कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमारा थोड़ा थोड़ा सा निकल रहा है ऊपर भी और एक तरफ नीचे भी। तो इस तरीके से जो हमारा निकल रहा है उसको हम काट के बराबर कर देंगे, मिला देंगे, एक तरह का कर देंगे। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं इधर भी हम काट देंगे जो हमारा निकला है बाहर। और हम काटने के बाद दोनों तरफ बीचों बीच छोटा सा निशान लगा देंगे, कट लगा देंगे। तो इस तरीके से हम खोल देंगे, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद हम कपड़ा लेंगे जो हमारा प्रिंटेड फैब्रिक है कॉटन का। तो इस तरीके से हम खोल देंगे। खोलने के बाद पेपर को रखेंगे ऊपर और हम क्या करेंगे, पेपर को आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर सिलाई के लिए हम कट करेंगे। तो इस तरीके से हम पूरे कपड़े को कट कर देंगे।
तो आप लोग देख सकते हैं हमारी कटिंग हो चुकी है, हमारी कवर की कटिंग हो चुकी है। तो हम क्या करेंगे, कपड़े को भी उसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं, इस तरीके से हमने पूरा काट लिया है आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर। तो हम कपड़े को भी इस तरीके से मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद जिस तरीके से हमने पेपर की जो कटिंग की थी उसी तरीके से कपड़े की कटिंग करेंगे कि हमारा इधर उधर तो, तो नहीं निकल रहा है। जो भी निकलेगा तो हम अच्छे तरीके से कट कर देंगे बराबर करके बीचों बीच से। तो आप लोग देख सकते हैं जो भी हमारा कपड़ा निकलेगा हम उसको कट कर देंगे और इस तरीके से हम बीचों बीच से निशान भी लगा देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारी कटिंग हो चुकी है। हम बीचों बीच इस तरीके से एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम इसमें पट्टी लगाएंगे। अब उसकी हम कटिंग बताएंगे आप लोग को। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी सीट कवर कटिंग हो चुकी है। उसके बाद हम जो नीचे पट्टी लगाएंगे इलास्टिक लगाने के लिए उसमें, तो उसकी कटिंग करेंगे। तो हम मोड़ के डबल करके इस तरह कवर को देख लेंगे कितना हमारी लंबाई है। तो उसके बाद डबल कर देंगे। डबल करने के बाद और थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेंगे कि हमारा लगाने के बाद छोटा ना हो। तो इस तरीके से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेकर हम कट कर देंगे। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही इजी है बनाना, बहुत ही सिंपल है। तो इस तरीके से हम चार फोल्ड कर देंगे, मोड़ के बराबर कर देंगे, कपड़े को इधर उधर ना हो। उसके बाद इसकी चौड़ाई हम लेंगे चार इंच, चार इंच इसकी चौड़ाई लेंगे हम। चार इंच निशान नीचे ऊपर और बीच में लगा देंगे। लगाने के बाद बराबर से हम कट कर देंगे। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं हमारी पट्टी भी कट चुकी है। अब हम इसे कवर में लगाना बताएंगे किस तरीके से हमें लगाना है। तो हम जो नीचे वाला हमारा हिस्सा है वहाँ से हम शुरू करेंगे, जहाँ से हमारी कट लगी हुई है निशान, तो वहाँ से हम थोड़ा सा आधा इंच ऊपर कपड़ा छोड़ के वहाँ से सिलाई लगाएंगे कि हम जब आधा इंच हमारा छूटा हुआ है तो उसको हम ज्वाइंट कर देंगे जो हमने छोड़ा है। तो इस तरीके से हम आराम आराम से चारों तरफ घुमाते हुए सिलाई करेंगे, कवर पे पट्टी लगाएंगे। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, इस तरीके से हम चारों तरफ पट्टी को लगाते हुए आएंगे नीचे तक। दोस्तों हमारी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए आप, बहुत ही खूबसूरत लगेगी बनने के बाद। हम सीट में जब लगाएंगे तो आप लोग देखते रहिए। तो इस तरीके से हमें आराम आराम से घुमाते जाएंगे और सिलाई को लगाते जाएंगे इस तरीके से। और इस तरीके से हम जो हमारा आधा इंच कपड़ा हमने छोड़ दिया था उसको आपस में दोनों कपड़े को पकड़ के किनारे को हम सिलाई को लगा देंगे, ज्वाइंट कर देंगे।
तो आपने देखा हमारी एक तरफ़ की सिलाई हो चुकी है। अब हम सीधा कर देंगे अच्छी तरीके से, इधर उधर ना रहे हमारा। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद जो हमारी सिलाई है उस पर ही हम सिलाई को लगाएँगे, डबल करके कपड़ा को जब मोड़ेंगे कपड़े को तो इस तरीके से हम रखेंगे और हम नाप लेंगे कि हमारी इसकी लंबाई एक तरफ़ की कितनी है। तो हमारी साढ़े चौदह इंच है, साढ़े चौदह इंच है। तो हम इसमें इलास्टिक लगाएँगे। तो हमारा ये साढ़े चौदह इंच है, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद हम इलास्टिक लेंगे हम। तो ये हमारा साढ़े चौदह इंच है, हमने थोड़ा सा दो इंच एक्स्ट्रा लिया, सिलाई में दब जाएगा हमारा, उतना ही हमने लिया है आधा। तो हम उसको डबल करके हम सिलाई कर देंगे। हमें एक ही तरफ़ का नाप लेकर के इलास्टिक लगाना है आधा, दोनों तरफ़ का नहीं लगाना है। तो इस तरीके से हम सिलाई कर देंगे इलास्टिक का। उसके बाद इलास्टिक को अंदर रखेंगे और कपड़े को मोड़ने के बाद हम सिलाई पे ही रख के आधा इंच कपड़ा अंदर मोड़ लेंगे और सिलाई पे रख के सिलाई पे ही हम सिलाई को चलाएँगे। हमारा इधर उधर ना हो तो सही रहेगा। तो इस तरीके से हम इलास्टिक को अंदर डाल के और सिलाई को लगाते जाएँगे। इस तरह पूरे सीट कवर में हम सिलाई को लगा देंगे। आप लोग देखते रहिए आराम आराम से। इस तरीके से हम आराम आराम से पूरे सीट कवर में सिलाई को लगा देंगे। आराम आराम से सिलाई पे ही सिलाई को लेना और लास्टिक को हम खींचते जाएँगे कपड़े को। लास्टिक को, कपड़े को मोड़ते जाएँगे, लास्टिक को खींचते जाएँगे। इसी तरीके से हम पूरे सीट कवर में सिलाई को लगा देंगे। देखते रहिए आप लोग। लास्टिक को अंदर करना है और सिलाई को इस तरीके से आराम आराम से हम लगाते जाएँगे। तो आप लोग देखते रहिए हमारी वीडियो को लास्ट तक। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारी सिलाई पूरी हो चुकी है। कवर लगाने के बाद जो हमारा साइकिल का सीट कवर होता है वो सेफ्टी में रहता है। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हम देख लेंगे और उसके बाद हम आपको साइकिल में लगा के दिखा दे रहे हैं सीट में कि किस तरीके से हमारा लग रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी seat cover इस तरीके से हम सीट पे लगाएँगे और अच्छे तरीके से कपड़े को खींचेंगे, इधर उधर ना मारना रहे, बराबर से रहे चुन, अंदर का चुनट। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि लगने के बाद कैसी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है। आप लोग चाहें तो किसी कलर का भी कवर बना सकते हैं। तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप लोग ज़रूर बनाएँ अपने बच्चों के साइकिल का कवर, सीट कवर आप लोग ज़रूर एक बार बनाएँ। सीट जो हमारी होती है वो सेफ्टी में रहती है कवर बनाने के बाद। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो आप लोग को बनाने का तरीका नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। तो दोस्तों आप लोग को कैसी लगी ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।